जय श्री राम, सबको प्रणाम। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम लोग समझने वाले हैं द्रव्यमान और भार के बारे में। इससे पहले वाले वीडियो में हम लोग कुछ बातें को समझ चुके थे। अगर उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो इस वीडियो को देखने के बाद ही उस वीडियो को देखिए, ठीक है, ताकि आपका नॉलेज बढ़ सके। तो चलिए हम लोग समझते हैं, ध्यान दीजिएगा, एकदम आराम आराम से समझेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। खाली आप वीडियो को लास्ट तक के देखिएगा, आपको समझ में आवेगा, ये बात याद रखना। चलिए देखते हैं। तो द्रव्यमान को बाबू इंग्लिश में बोलते हैं मास। कुछ बोलते हैं मास। अब मास के मतलब ये नहीं हुआ कि किसी भी चीज का, किसी जीव का मास, ठीक ना, मास के बाद नहीं हो रहा है। तो द्रव्यमान को इंग्लिश में बोलते हैं मास और भार को इंग्लिश में बोलते हैं वेट। ये सब जानकारी आप लोग के पास होगा, है ना। चलिए बहुत अच्छी बात। अब समझते हैं थोड़ा सा द्रव्यमान को कि द्रव्यमान कहते किसको है। तो देखिए परिभाषा समझिएगा। किसी वस्तु में, किसी वस्तु में, में मतलब अंदरे, अंदरे में मतलब अंदरे उपस्थित पदार्थ की मात्रा को द्रव्यमान कहते हैं। नहीं समझ में आया? किसी वस्तु में उपस्थित पदार्थ के मात्रा को द्रव्यमान कहते हैं। जैसे कि बाबू ध्यान देना, एक गिलास लेते हैं, एक गिलास लेते हैं, ध्यान दीजिएगा, इसमें पानी रख दिए। कुछ रख दिए बाबू, पानी रख दिए। किसमें पानी रखें? गिलास में। समझना गौर से, ठीक ना, इधर उधर ध्यान मत करना, अभी पूरा ध्यान इधर, बाद में ध्यान दे सकती हो। इसमें पानी रखें, किसमें बाबू? गिलास में। तो गिलास एगो वस्तु हो गया, पहले समझो, गिलास एगो वस्तु हो गया और इसके अंदर कोई पदार्थ रखे, कौन सी पदार्थ हुआ है? पानी। तो ये पानिया जो है ना, यही कौन सी कहलावेगा? द्रव्यमान। समझ में आया? कोई दिक्कत है जी? नहीं। चलिए, इसका मान पूरे ब्रह्मांड में कहीं नहीं बदलता है। जो द्रव्यमान का जो मान होता है ना बाबू, वो पूरे ब्रह्मांड में कहीं नहीं बदलता। जिस तरह से सच्चा व्यक्ति को कितना भी रुपया दिया जाए, वो सच्चा व्यक्ति कभी बदल सकता है? जी नहीं बदल सकता है। और जो एक तरह से यानी बेवकूफ़ जो व्यक्ति होते हैं वो पैसा पर इधर उधर बिक जाते हैं, आप लोग जानते ही होंगे, है ना। चलिए ऐसा बात नहीं है, चलिए उस सब छोड़िए, इधर ध्यान दीजिएगा। तो अंदरे में जो अस्थित जो पदार्थ रहता है ना, इसी को कुछ बोलते हैं द्रव्यमान। मतलब कि अंदरे में जो रहता है उसी को बोलते हैं द्रव्यमान। इसका एसआई मात्रक होता है केजी। जो द्रव्यमान होता है उसका एसआई मात्रक कुछ होता है बाबू, केजी। अब देखो थोड़ा सा ध्यान देना, जैसे कि हम लोग कुछ बाजार से जाते हैं लाने, आप लोग भी गए होंगे, ऐसा बात तो नहीं है कि नहीं गए होंगे, गए हैं ना जी? हाँ गए हैं। तो बोलते हैं कि एक के जी चीनी दे दीजिए, एक के जी ये दे दीजिए, एक के जी ये दे दीजिए, बोलते हैं कि नहीं? ठीक है। लेकिन ये हम बोलते हैं कि पूरब के एक के जी चीनी दे दीजिए तो पश्चिम के एक के जी चीनी दे दीजिए, बोलते हैं बाबू? नहीं बोलते। पश्चिम के एक के जी दालमोट दीजिए तो, पश्चिम के एक के जी बिस्कुट दीजिए तो, नहीं बोलते हैं। तो ये नहीं बोलते। इसका मतलब है कि खाली इसमें कोई चीज है, परिमाण है, दिशा नहीं है, दिशा नहीं बताते हैं। तो ये कौन सा राशि होगा? यह एक अदिश राशि है जिसमें खाली परिमाण है कि हमको एक केजी चीनी लेना है। ये नहीं बोलते हैं कि पूरब के चीनी एक केजी दीजिए, पश्चिम के चीनी एक केजी दीजिए, नहीं बोलते हैं। समझ में आया ना? हाँ, इसलिए कुछ ही हुआ बाबू, अदिश राशि है। अब चलते हैं भार की ओर। भार, भार क्या, अदिश किसको बोलते हैं आगे समझ आइए। जिसमें केवल परिमाण होता है, दिशा नहीं, उसे अदिश बोलते हैं। ठीक है, समझ गए होंगे। ऐसे भी आप लोग बहुत समझदार हैं, है ना, किसी लड़की को ऐसे ही फुसला लेते हैं तुरंत भर में। चलिए अब समझते हैं भार को। भार क्या होता है? तो भार को इंग्लिश में वेट बोलते हैं। किसी वस्तु पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का परिमाण है, यानी कि भार उसको बोलते हैं जिस पर गुरुत्वाकर्षण बल भी काम करता है। यानी कि बाबू देखो, यहां पे तो हम लिए कोची, एक गिलास लिए, उसके अंदर पानी लिए, तो ये गिलास हो गया और उसके अंदर पानी हुआ, और जहां रखल है वहां पर ही तो गुरुत्वाकर्षण बल काम करेगा कि ना। इसका मतलब है कि पूरा कोची हो गया, भार हो गया, पूरा कोची हो गया, भार हो गया। समझ में आया जी कि कोई दिक्कत है नहीं ना? चलिए, यानी कि गुरुत्वाकर्षण भी काम करता है। इसका मतलब ये हुआ कि भार जो है एक तरह से बल है। किसका बल? तो गुरुत्वाकर्षण के बल है। यानी कि गुरुत्वाकर्षण बल भी लगता है किसमें? भार में। समझ गए बात को? तो जिसमें यानी किसी वस्तु पर लगने वाले गुरुत्वाकर्षण बल का परिमाण ही कुछ कहलाता है, भार कहलाता है। भार यानी कि W बराबर वस्तु का द्रव्यमान, यानी अंदरे का द्रव्यमान, ये तो द्रव्यमान हो ही गया, ठीक है। अब गुना में गुरुत्वीय त्वरण यानी कि गुरुत्वाकर्षण जो बल लगा ना, ये दोनों के गुणनफल को कुछ बोलते हैं भार। यानी वस्तु का द्रव्यमान और गुना हम कर देंगे गुरुत्वीय त्वरण, त्वरण को भी लेना है, गुरुत्वीय त्वरण को, यानी गुरुत्वाकर्षण जो काम कर रहा है, जो काम कर रहा है गुरुत्वाकर्षण, उसको भी लेना है। इसी को तो बोलते हैं कोची, भार। समझ गए बात को? समझ में आया जी? हाँ। जैसे कि बाबू थोड़ा सा एग्जाम्पल देखो, जैसे कि अंतरिक्ष से अगर कोई व्यक्ति को फेंका जाए या फिर चांद पर, चांद पर चल जाइए, ठीक है, चांद पर तो सब लोग गए हैं, अब गए हैं, ठीक है। चलिए देखिए कुछ ही होता है, पहले समझिएगा। चांद पर कोई व्यक्ति है, चांद पर गुरुत्वाकर्षण बल बहुत कम है, है ऐसा बात नहीं है कि नहीं है, है, लेकिन बहुत कम है पृथ्वी के अपेक्षा। अब बताइए, हम अगर पृथ्वी पर 36 केजी हैं, के केजी, समझिएगा बात को, ठीक ना, बहुत इंपॉर्टेंट है बाबू। पृथ्वी पर अगर हम 36 केजी हैं तो जानते हैं चांद पर कितना होंगे? 6 से भाग दीजिए, छः छक्का छत्तीस, छः के जी।
अगर पृथ्वी पर हम 30 केजी हैं तो चांद पर के केजी हो गए, तो 6 से भागा दे दीजिए, छह पचे तीस। जी हाँ, आप समझ रहे हैं, हमको उम्मीद है समझ रहे बात को। हाँ, यानी कि अगर किसी भी व्यक्ति के पृथ्वी पर जितना वजन है वो अगर चांद पर जाता है तो उसका वजन में 6 से भाग पड़ेगा। कितना से भाग पड़ेगा? 6 से, और वही उसका रियल वजन वहां के निकलेगा। समझ गए बात को? हाँ, आप लोग समझदार हैं जी, ऐसा थोड़ी ना। चलिए, भार का मान अलग अलग जगह पर अलग अलग होता है, क्योंकि जी का मान अलग अलग होता है, सही बात है। यानी गुरुत्वीय त्वरण का मान जो है वो अलग अलग होता है। पृथ्वी पर गुरुत्वीय त्वरण कुछ और है, चांद पर गुरुत्वीय त्वरण कुछ और है, है ना। तो इसका भार भी तो अलग अलग होगा ना जी। अभी ना हम बताएं कि अगर पृथ्वी पर 36 केजी है तो चंद्रमा पर कितना केजी होंगे? तो 6 केजी होंगे। हाय रे हाय लुलुआ, हाँ जी सही सुन रहे हैं आप। हाँ चलिए, तीसरा, भार या बल का एसआई मात्रक। हाँ देखो, भार बोलो चाहे तो बल बोलो, पहले समझना बात को बाबू। भार का भी एसआई मात्रक न्यूटन ही होता है और बल का भी एसआई मात्रक कुछ होता है, न्यूटन ही होता है। ये बात आप लोग को पता होना चाहिए, ठीक है। भार सदिश राशि है, भार जो है बाबू उस सदिश राशि है। अब देखो, हम ये मार्करवा को ऊपर से नीचे गिरावेंगे तो नीचे रुके गिरेगा कि ना, तो इसमें दिशा भी है, इसका परिमाण भी है कि 1 ग्राम है, 2 ग्राम है, 10 ग्राम है, 20 ग्राम है, 30 ग्राम है, इसका परिमाण है कि ना। तो जिसमें दिशा और परिमाण दोनों होता है उसी को बोलते हैं कौची, सदिश राशि। उसी को कुछ बोलते हैं बाबू, सदिश राशि। कोई दिक्कत है नहीं। थोड़ा सा नोटवा, नोट दे के आप लोग समझिएगा, तो नहीं दे रहे हैं जी, ओहो नोट मतलब होता है खास चीज, ठीक ना। हाँ, अब बोलेंगे कोई कि नोट दे करके लिखिए, तो नोट देगा और फिर लिखेगा जी नहीं, नोट मतलब खास। चलिए, चंद्रमा पर गुरुत्वीय त्वरण का मान जी बटा छः होता है, यानी कि एक बटा छः होता है, यानी पृथ्वी की अपेक्षा एक बटा छः होता है। पृथ्वी पर मान लिया जाए ए, कोई व्यक्ति अभी बताए ना बाबू कि 40 केजी के है तो चंद्रमा पर जाए कितना होगा, तो 6 से भागा दे देंगे, कोई दिक्कत है? इस समय ना दिक्कत होना चाहिए, इतना भी आप लोग साढ़े बाईस नहीं है, ठीक ना। चलिए दूसरा में, अंतरिक्ष यान के अंदर तथा निर्वात में किसी भी वस्तु का भार जीरो होता है। अगर वो व्यक्ति, जैसे मान लिया जाए पृथ्वी पर हम हैं साढ़े तीन सौ किलो के, ठीक है, पहले समझो बात को, और हम अंतरिक्ष यान में गए या फिर निर्वात में गए तो जानते हो वहां कितना हो जाएंगे, <laughs> जीरो के जी, जीरो के जी। जैसे ना बोलता है इसका वैल्यू वही मिलता है, इसका वैल्यू गांव में कुछ नहीं मिलता है, इसका वैल्यू वहाँ कुछ नहीं मिलता है, वही बात है। आप पृथ्वी पर चाहे आप जितना केजी के रहिए, आप निर्वात में जाइए तब कितना केजी के हो जाइएगा, जीरो के जी के।
कोई उसमें भार और नहीं होगा। समझ गए बात को? तो आशा करते हैं आप लोग को समझ में आता है, हम बताते हैं जो, ऐसा बात तो नहीं होगा, है ना। चाहे जैसे भी बतावें, लेकिन आप लोग को समझाने का प्रयास पूरा करते हैं, ठीक ना, कोशिश करते हैं। लेकिन थोड़ा सा फर्स्ट टाइम होता है तो दिक्कत होता है वीडियो बनाने में, तो क्या करें, हम मेहनत करेंगे, आप लोग को पढ़ाएंगे, ठीक ना, और खुद पढ़ करके पढ़ाएंगे ताकि आप लोग को बढ़िया से हम समझा पाएँ, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।